नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। राहु थर थर कांपता है कुछ उपाय से। राहु अशुभ हो तो उसके लक्षण क्या है, पहले ये समझते हैं। देखिए, जैसे हाथ के नाखून अपने आप टूटना, मन में वहम पैदा होना, दूसरे लोगों से धोखा मिलना और साथ ही बीमारी परेशान कर रही है, समझ में नहीं आ रहा है क्या हुआ है, तमाम लक्षण हैं जो बताता है कि आपका राहु दूषित है। कब राहु बनाता है करोड़पति? देखिए, अगर राहु सपोर्ट करे तो रातों रात व्यक्ति करोड़पति क्या बहुत अमीर हो जाता है। लॉटरी, जुआ, सट्टा का मालिक भी राहु ही है। शेयर मार्केट से आकस्मिक धन भी राहु देता है। तो राहु जब देने पर आ जाए तो शनिदेव की तरह ही देता है। राहु का एक उपाय जो हर कार्य को आसान बना देगा। देखिए, छोटा सा उपाय है भगवान भैरव की उपासना करना या शिव जी की उपासना करना, इससे भी राहु प्रसन्न होता है और रातों रात आपके तमाम जो भी मुश्किलें हैं समाप्त होती है, दुश्मन स्वतः नष्ट हो जाते हैं, दिन दुनी रात चौगुनी तरक्की होने लगता है। तो राहु का उपाय करना है, शिव जी की पूजा करनी है, उपासना करनी है, आपकी हर परेशानी दूर हो जाएगी। लेकिन इसके अलावे राहु कौन से उपाय से कांपता है, राहु कौन से उपाय से हमेशा ही व्यक्ति को डर कर हर चीज़ देता है, जिस चीज़ की आपको कामना है, वो कौन सी इच्छा है जो राहु अगर कुपित हो जाए तो परेशान करता है, पूरा नहीं होने देता। देखिए, राहु केतु सभी राशियों का स्वामी नहीं है। राहु आपकी राशि में अगर नीच स्थिति में है तो धन हानि होगी, लेकिन कुंडली में अगर ग्रह की स्थिति ही खराब है तो मस्तिष्क ही आपका डिस्टर्ब रहेगा, मन मस्तिष्क में अच्छे विचार नहीं आएंगे, एकदम से आप बोझिल रहेंगे, स्किन की परेशानी, कैंसर, गठिया, हड्डियों की समस्या, फ्रैक्चर, हृदय रोग, घर की सीढ़ी गलत दिशा में होना, दहलीज को दबाना, टूट ये टूटना, ये भी राहु का दोष पैदा करता है, तो दहलीज को कभी टूटने ना दे। घर में शौचालय वगैरह है तो यह राहु को सही तरीके से अगर इस्तेमाल करें, सही तरीके से साफ रखें तो उत्तम है, वरना राहु दूषित होगा। और राहु दोष का एक और संकेत ये है कि बार बार बीमारी आना, घर में कांच का बर्तन को टूटना, पत्थरों का टूटना, घर में सामान टूटना, बार बार बीमार होना। और राहु को मजबूत करने के लिए भी कुछ उपाय हैं जिसको कर लेने से राहु लाइफ में कभी भी आपको परेशानी नहीं देगा। देखिए, राहु को मजबूत करने के लिए सबसे पहले तो चांदी का टुकड़ा, चौकोर टुकड़ा हमेशा अपने पास रखें, पर्स में रखें, अपने बैग में रखें, आप चाहने चाहें तो उसको गले में धारण कर सकते हैं। इससे राहु शुभ प्रभाव देने लगता है। इन उपायों से राहु कभी परेशान नहीं करता। याद रखिए, चौकोर यानी कि स्क्वायर। अब देखिए, राहु के दोष को दूर करने के लिए कुत्ता को रोटी भी खिलाना शुभ होता है, आप उसको दूध भी दे सकते हैं। राहु शुभ फल देता है और जीवन पर सकारात्मक फल प्रभाव पड़ता है। लेकिन जब भी आप कुत्ते को खाने देंगे वो शाम के बाद, अंधेरा होने के बाद, दिन के समय देने का कोई विधान नहीं है शास्त्रों में, खासकर राहु दोष से मुक्ति पाने के लिए। अब देखिए तीसरा तीसरा राहू को शांत करने के लिए नियमित रूप से पूजा के बाद लाल चंदन का टीका अपने माथे पे, कंठ पे या कलाई में कहीं भी एक जगह लगा लें। ऐसा करने से भी राहु शुभ हो जाता है और गंगा स्नान करने से भी राहु की समस्या का समाधान होता है, समस्या समाप्त हो जाता है राहु का, अगर आप गंगा में तीर्थ स्थान पर स्नान करते हैं तब। तो ज्योतिष के अनुसार राहु दोष को दूर करने के लिए एक लोहे का छल्ला या कड़ा भी लोहा का आप पहन सकते हैं, ये भी एक अच्छा उपाय है, इससे भी राहु शांत रहता है। लेकिन हर कोई लोहे का छल्ला या कड़ा पहने या नहीं, बिना कुंडली दिखाए ना ही पहने तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो उपाय आप कुंडली दिखा के ही लोहे का प्रयोग कीजिएगा, बाकी का उपाय आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा देखिए, गरीब व्यक्तियों को खाने पीने की वस्तु का दान करने से भी राहु का जो दुष्प्रभाव है वो कम हो जाता है, समाप्त हो जाता है। तो गरीब व्यक्तियों का नियमित रूप से अगर आप सेवा करें, उनको कुछ खाने पीने दें तो राहु के लक्षण को आप दूर कर सकते हैं। और दूसरा, आप एक पानी वाला नारियल बुधवार की शाम अपने सर से सात बार उल्टा बार कर बहते जल में प्रवाहित कर दें तो इससे भी राहु की मुश्किलें कम परेशान करती है, राहु शांत रहता है। राहु दोष से मुक्ति पाने के लिए सबसे आसान है कि 18 दिन तक राहु का व्रत रखना चाहिए, शुभ अशुभ प्रभाव दूर हो जाते हैं और राहु फिर परेशान नहीं करता। आपके लिए राहु का जो भी मुश्किल है वो दूर होता है। कैसे करेंगे व्रत? देखिए, 18 शनिवार मतलब 18 शनिवार तक आपको लहसुन, प्याज, मांस, मदिरा का सेवन नहीं करना है, इसी से हो जाएगा। आप चाहें तो फास्ट भी रख सकते हैं। शनिवार के दिन काला वस्त्र धारण करने को कहा जाता है अगर राहु दोष हो तो। आप अगर नहीं करना चाहे तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ओम भ्रांग भ्रींग भ्रौंग सह राहवे नमः या फिर ओम रांग राहवे नमः का भी जप कर सकते हैं। शनिवार के दिन काले तिल से बनी हुई चीज़ें, मीठी रोटी, मिठाई वगैरह खाने से भी राहु दोष से मुक्ति मिलती है, राहु शांत रहता है। तो मीठी रोटी या मिठाई वगैरह आप खा सकते हैं। अब देखिए, इससे शनिदेव की कृपा भी बरसेगी और राहु भी शांत रहेगा। उपाय करके देखिए, आपको लाभ होगा। हम आपसे विदा लेंगे, धन्यवाद।